अब भी तो बहुत टाइम पढ़ा है, एक्जाम्स को अब भी से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, अब अगला जो मन्थ है, वो फेस्टिव सीजन आने वला है, आप वीजी हो जाओगे, क्योंकि लाइफ एंजॉय करना भी तो जुरूर है, सिर्फ पढ़ता होना रह जाएंगे, कोई भी चाप्टर डिफिकल्ड नहीं है, पहले तो यह माइंड में डालो, सूपर डूपर इजी चाप्टर हैं, और सिर्फ कहने के लिए नहीं है, हाई अविवान, दिस भातियां, वेल्कुन दूमा चानल, डीन माच्स और आज हम डिसक्स करने वाले हैं बहुत इंपॉर या नहीं लिया था या नहीं लिया वो साही चीज़े माइन में आती हैं कि मैट्स कर पाऊंगा नहीं नहीं आ जाए, यह सब चीज़े हम सोट आउट करने मने हैं कि आपने बिजनस मैथमेटिक से डील कैसे करना है, आपको पेपर के बारें पतोना चाहिए, उसके सारे तो भी गाम चलेगा लेकिन वो फोट चाप्टर स्टी चाप्टर स्कॉन से ओंगे यह आपको आपका पेपर पाटर नो पेपर बताता है, तो यह सब हम डिसकुस करने वाले मता मैं कैठीज को इस स्कूल से क्यों इस ए क्यों कि आपको यहां पर पूरा पूरा सलेबस्करने कैसे आप marks ले सकते हो देख आप को गमाम अभी तो स्टार्ट हुआ है या फिर कुछी टाइम हुआ है अभी तो बहुत टाइम पढ़ा है एक्जाम को अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दें अब अगला जो मन्त है वो फेस्टिव सीजन आने वला है आप इजी हो जाओगे क्यो सीजन अच्छ से कर पाऊ अच्छ से एक्जाम कर पाऊ और उसके बाद एक्जामस भी दे पाऊ नवंबर एंड में या फी दिसंबर स्टार्टिंग अपके अच्छ से पढ़ानी कोई फरक नहीं पढ़ता है आपके पास 12 मैट्स था या नहीं इस चैनल पर हर चैप्टर में सब्सक्राइब कर रहे हो ना तो भी आपको समझाएगा बिल्कुल बेसिक से उठाया गया तो पहली चीज माइंड से निकाल दो कि आपने मैट्स लिया था नहीं लिया था मेरे से होगा नहीं नहीं आपसे ही माट्स होगा तब ही आपके कोर्ष में अगर जिसने डिसाइड आपको पढ़ना चीजिए कि बीबी में माट्स होना चीजिए तो उसको भी तो पता होगा ना कि कॉमर्स में 12 में चौइस होती है माट्स हो तो वह अवेर है उन्होंने वही लेवल का माट्स रखे है चाहे को से डील कर लोगे तो इस तीसकी देंग्शन माइंड से निकाल अब आता है know your paper कुछ भी चीज स्टार्ट करने नो उसके बारे में सबसे पहले आपको पूरी knowledge होने चाहिए तब भी आप उससे अच्छे से डील कर पाऊ knowledge मतलब आपको पता होना चाहिए इस subject में कितने marks का paper है कितने की internal marks है आपको कितना पढ़ना है मतलब यह नहीं टीचर ने एक बुक बताई आपने first chapter से पढ़ना शुरू किया और last chapter तक चाहे पढ़ा नहीं लेकिन उसका burden लेके बैढ़े कि मुझे तो 16 के 16 chapters करने है नहीं आ 20 marks का paper होने वाल है या फिस 60-20 में distribution है आपको पहले distribution के बारे में पता होना ची इससे क्या होगा मालो 20 marks की internal है और हम इसको lightly लेते जा रहे है मेरे पास 5 subjects है सबकी 20-20 marks ही क्या है internal है तो total कितने होगे total 100 marks होगे तो 100 marks क्या कम होते है हर subject आपको 20 दे रहे है और ऐसे total करते 100 marks प्रोपर टेस्स देके assignments देके attendance और टेस्ट में वही चाप्टेस आने जो आपके paper में आपको help करेंगे तो आप पहले उसको test अच्छे से दो तो इसका मतलब यह आपने 100 marks तो बिलकुल नहीं चोड़ने 5 subjects है अपने हर एक में 20-20 मिल मतलब यह नहीं कि मुश्कले 20 मिलेंगे बहुत इसली मिलते हैं अगर प्रोपरली काम करते हो कॉलेज वले देने को ही बैठे हैं माक्स वह आपको रखना नहीं चाहते हैं माक्स आपके आपको देना ही चाहते हैं उनका रिजल्ट अच्छा होता है तो आपने यह काम प्रोपरली करना है attendance assignments और टेस्ट अब रही बा आपको आपके syllabus आपके paper pattern की knowledge है तो आप 16 में से 12 chapters भी कर रहो तो भी 18 में से 75 marks बहुत अराम से ले सकते हैं अब बताऊंगी वह काम कैसे करने सबसे पहले चीज आपको पेपर का नाम पता लग गया कितने marks का पेपर इसा पता लग गया पर ही कहां से पता लगगा कि इंटरन असेस्मेंट कितने कि एक्स्टरन कितने की है को कॉलिज में वेट नहीं कर सकते कि हर कुई आपको आपके बताएगा कि चीज की ऐसे काम होगा इंटरनल इतने का है पेपर में सलेबस इतना करना है टीचर आपको नहीं सकता कि 16 में से 12 chapters करो यह आपने खुद अपने रिस्प मैं के युगे बी बीए माच्स का जाज़ेत लिकूँ की के बीबी ए माच्स यह सलेबस मिरेको मिल जाएगा कहां पे गुगल पर सेर्च को आपको PDF मिल जाएगी सारे सलेबस की मता सारे आप ऐसे सबजेक्स की डूं चाते हो जैसे माच्स का ढूंड़ा मैसे अकाउंट का और पी जितने भी आपके सब्जेक्ट से हैं, पहले आपने अपना सिलेबस सेच करना है, सिलेबस का एक आपके पास शीट आ जाएगा, उसकी उपर सबसे पहले ये लिखाओगा, इंटर्नल मांक्स केतना है, और दूरेशन कितने मार्क्स का पेपर होने वाल है, उसके उपर म मैंशन होगा वहां से आपको आपके सब्जेक के बारे में पता लग जाएगा सेकिंड चीज जो सलेबस होता है वो ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है कि चाप्टर लिखे हुए चाप्टर वान चाप्टर टू चाप्टर थरी नहीं ही आपके पास अगर युनिट मसरा वाल समय सिर्फ like टूपिक के ने मंच्शन होता ना कि चाप्टार के अगर एक को लिख लेकर किसे निशें सारी आपके पास नहीं मेंशन करके उसके नीचे सारे topics होंगे means chapters नहीं होते आपको headings topics की वो मिली होती है आप topics लो लिखे होते हैं क्या वो सारे सारे करने नहीं सारे topics नहीं करने आपको आपके paper pattern के बारे में पता होना बहुत जरूरी अगर आपको चाप्टर चूस करने अगर मैं कह रही हैं कि 16 chapters है या 8 chapters है आपको सारे सारे करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती आपको chapter choose करने वो कैसे उससे पहले आपको आपका paper pattern होना चाहिए नो यह pattern जो भी आपका paper pattern है वो आपको उसके के बारे में पता होना चाहिए वो कैसे पता लगगा आपको previous year question paper आपके college की library में बहुत इजली मिल जाएंगे अगर नहीं मिल रहें college के पास bookshop पे पुछो previous year जो भी आप university college का नेम बता के कभी भी bookshop पे जाके आपने previous year question paper नहीं डूलने किसी भी subject पे अगर आपको अच्छे marks लेने है ना तो आपको उसके question paper previous year बहुत जरूरत पड़ेगी यह college में की rule बोलते है ना एकदम point अच्छा बता रहे हूं कि previous year question paper हर subject के लिए दो फिर उसमें आप देखो कि आपके paper में कितने question आते हैं जैसे कोई कहेगा कि आपके 9 question आएंगे उसमें 5 करना है या फिर unit wise आएगा जैसे मालो unit 1 है इसमें 2 question दे देंगे आपको कोई भी 1 करना है यह system भी आ सकता है ऐसे unit 2 होगा उसमें 2 question होगे 3rd and 4th कोई भी 1 question करो चाहे 3rd करो चाहे 4th करो ऐसे unit 3 दिया होगा उसमें 2 question होगे 5th and 6 इन 5th और 6 में से कोई 1 question करना है हो सकता है unit में 2-2 question दे रखे हो कोई आपको 1 choose करना हो हो सकता है total आपको 9 दे रखे हो उसमें से 5 करने हो इट depends कि आपका pattern किया है अच्छा एक बार बताओ आपको unit में से दो question दे रखे है उस दो question में से कितने करना है कोई एक अब ये बताओ अगर मुझे दो में से कोई एक ही करना है और इस unit 1 में 5 chapter तियार करने थे तो अगर 2 question में से मैंने एक कोईशन ही पेपर में जाके टेम्ट दरना है तो मैं पांच के पांच चैप्टर क्यों तियार करूंगी एक बाद हैं समझो मैंने से लेबस में देखा कि यूनिट वन में पांच चैप्टर है या फिर को 25 टॉपिक्स है ठीक है मैंने कर टॉपिक वाइस दिया हो तो असले कि यह पर बताता है कि कैसे आप इन पत्चास में से अपने जो चैप्टर अपने टॉपिक्स है वो सेलेक्ट कर पाऊ यह बोहुत इसी चीज होती है पत्चास टॉपिक्स जोंगे कोई ऐसे नहीं कोई बी रेंडम उठाए होंगे यह भी चाप्टर के अंदर होंगे जब ब अगर कोई युनिट में से आप जादा टॉपिक्स करके जा रहे हो पांचे टॉपिक्स छोड भी गए और वह भी आपको पता है कि इतने इंपोर्टेंट नहीं है तो आप इन दो में से एक कोशन एजली कर सकते हो और जब मैं कोई चाप्टर यूटुब चानल पर करा रही चैप्टर भी कर जो दस में से तो भी आप 5 कोशन आउट ओफ 9 निकाल लोगे गरिंटेड गोल रही हूं आप 7 चैप्टर कर लो आउट ओफ 10 तो भी आप पांच कोशन 9 में से निकाल लोगे पेपर में जाके तो पेपर पाटरन ज़रू पता होना ची कि कितनी चोईस मिलने आप उसके कोड़िंग क्वेशन अपने सेलेक्टर सकतों चाप्टर सेलेक्टर सकतों कॉलेज में जो पूरा-पूरा से लेबस कर रहा है बैठकी से फर्स चैप्टर से एंड चैप्टर तक कोई फायदा नहीं होता है ठीक है नोलेज बढ़ रही है सब कुछ अच्छा है कि सब कुछ हमें आना चाहिए लेकिन जब एक बार हम मार्क्स की तरफ जा रहे है ना तो फिर हमें थोड़ा सा स्मार्ट खेलना पड़ता है अब को माम यह तो नोलेज बढ़ दिया सारा सा पढ़ ले तो पढ़ लो तुर आपने मार्क्स के राइंगे याएंगे लेकिन कई सिर्फ हमें देखो हमारे दो अपरोच टे बढने के एक नोलेजवाइज होती है और एक मार्क्स के एक बढ़ थे लेकिन अपनी ने क्रेशन को मारे जिस तेम परेशे में परेशन क कि नो तो इसके वारो नोलेज भी बढ़ाते रहना थीका अब देखो यहां पर यहां पी पहले तो यह माइंड में डालो सूपर डूपर इजी चाप्टर्स है और सिफ कहने के लिए नहीं है जिनों ने पढ़ाया ना चाप्टर्स पहले यह फर्स सेंड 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 में वो फटा-फट से नहीं चाप्टर्स पहले बारे में बताते हूं आप कोई भी वीडियो देख रहो ना उसमें नोट्स जरूर बनाने है नोट्स का मतलब आपको बार-बार वो वीडियो ना देखनी पड़े कोई कहेगा कि मेरी वीडियो बार-बार मत देखो मैं कह रही हूँ क्योंकि अगर आपने एक बार वीडियो देख ली, आपने नोट्स बना लिए, आपको वो चीज दुबारा समझने की जुद पड़ेगी नहीं, आपको एक ही बार वीडियो दिखने से अच्छा समझ आ जाएगी नोट्स आप बार-बार रिवाईज करते रोगे, टाइम सेव होगा, और पेपर के लिए अच्छी तेयारी हो गी सेकंड चीज नोट्स पनाने के बाद जो भी बुक आपके पास है जीवंसम्स पॉब्लिकेशन कोई भी बुक आपके पास हो जो आपके कॉलेज न इन्युवस्टे ने आपको रिकमेंड की हो आप उससे सेम टॉपिक के क्वेशन ट्राय करोगे फॉर एजामपल मैट्टिक्स अपनी बुक पे जाना है जिनको बुक्स नहीं पता कौन सी बुक से पढ़ना है या क्या है अपनी उनिवर्सिटी नीचे मैंशन कर देना मैं आपके इस लेबस के कोडिंग आपको बुक भी बता दूंगी कोई दिक्कत नहीं आने वाली ठीक है बाकि जो भी सारे चैप्ट baru set theory नहीं बढ़ने वाले किसी बी उनिवर्सिटी नहीं जो उनिवर्स्टी का थे सारे चैप्टर कोईव्यवस्ति का बच्जा कर सकते है यहां से चीजे सीखिए आपनी पुकष लिगा सकता है कोई दिककत नहीं आगे की बहुत अच्छे च्छे नमरों से बच्चों दे प और नेक्स्ट मन्थ आपका festive season है तो अभी से पढ़ना शुरू कर दो एक schedule बना के सिर्फ maths नहीं बाकी subjects भी, एक दिन में कम से कम दो subject लगाना शुरू करो, maths और एक ओर subject, ऐसे करके आपके तयारी होगी, चीक है, अलोगो मैट्विस, अबनेंट, सेट थियो, एक फांक्शन, सिंपल इंटरस्ट, कंपाउंड इंटरस्ट, ट्रेत लाइन्स, यह सारे चाप्टर, डेरिवेटिव, इंटिरेशन, बाइनोमियर, लीनियर प्रोग्रामिंग, क्वाडिटिक, लीनियर एक्विशन, रममोटेशन, कॉम्टेशन, लीम आपको लगता है, पैली बात तो अगर आपको लगता है कि चाप्टर मुझे चाहिए, तो आप सेसे पहले सर्च करोव चाप्टर नेम और आगे ड्रीम मैं लेको डिखना, अगर वो चाप्टर चैनल पे है उसकी प्लेवीस आपको मिल जाएगी, यूट्यूब पर जाके त मैंने वह नहीं चैप्टर कराया हुआ तो आप इसके कमेंट सेक्शन में डाल दे ना जूंसा चैप्टर आपको चैप्टर चैनल पे स्टार्ट होने वाल है तो मैं एक पोल डाल दूरूं के कॉम्निटी पे जिस चैप्टर के सबसे ज्यादा दिमांड ही वो चैप्टर अप स पोहुत इसली सारा से लेबस हो जाएगा बीबे हो गया बीकॉम हो गया टेंशनली चीज नहीं बस रेगुलर पड़ो काम को अपना इक अठा मत करो असाइमेंट्स होगे टेस्ट होगे इनको लाइटली मत लो आप आपको डर नहीं लगेगा माच से और आप मेंसे जितने ह सब्सक्राइब जो में पतकर सबाएगे अपकst अपने और अपने ईनिवर्सिटी और अपना सेम जो बीड़े मुझे प्ना करोगे करो बताओगे कि अवाप माच स्टार्ट करने हो तो अपने य сделी माच कवर करोल गये कोई दिक्कत में आने ब rising